नमस्कार, आप देख रहे हैं AsNews और मैं हूं आपके साथ आशीष। क्या हम आदमी इंसान कहलाने लायक हैं? इस सुंदर सी दीवार पर जो कालिख नजर आ रही है, असल में यह कालिख सिर्फ दीवार पर नहीं है, बल्कि आज हर, आज हमारे मुंह पर पुत गई है। हर आदमी खुद में गुनहगार हो गया है। क्या यह देश और समाज भूखे भेड़ियों का है, जहां पर बच्ची, महिला, बुजुर्ग कोई भी सुरक्षित नहीं है? हर कोई सिर्फ हवस का शिकार हो रहा है। आखिर ऐसी कैसी हवस, कैसा पागलपन, क्या वाकई हम इंसान से दरिंदों में तब्दील होते जा रहे हैं? ऐसा इसलिए क्योंकि एक ऐसी ही मासूम सी बच्ची, एक ऐसी ही किसी पिता की बेटी, एक ऐसे ही किसी भाई की बहन रेप का शिकार हो गई है। तेलंगाना में पशु चिकित्सक Priyankareddy की स्कूटी रात में पंचर हो गई थी। उन्होंने अपनी बहन को फोन किया कि उन्हें डर लग रहा है। फोन पे कहा, दीदी मुझे बहुत डर लग रहा है। बहन ने कहा कि यहाँ से निकल जा और कैब लेकर घर आ जा। प्रियंका को कुछ लोग उनकी तरफ नजर आते दिखे तो उनको ऐसा महसूस हुआ कि वो लोग शायद उनकी मदद करने के लिए आ रहे हैं और वो खुश हो गई। लेकिन शायद उनको ये नहीं पता था कि वो जो लोग हैं वो उनके साथ दुष्कर्म करने आ रहे हैं। इस तरीके की मानसिकता के लोग जो रात भर सड़कों पर घूमते रहते हैं, कुछ ग्रुप बनाकर घूमते हैं, क्या सवाल सबसे बड़ा ये उठता है, सवाल ये उठता है कि क्या पुलिस प्रशासन इस तरीके के गुटों को क्या कभी टोकती नहीं है? कहां गया वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान? कहां गया वो 1090 की सर्विस? कहां गए पुलिस, कहां गई प्रशासन? क्या हर गवर्नमेंट, क्या हर राज्य की गवर्नमेंट या हर केंद्र की गवर्नमेंट ये वादे करती है कि हम बेटियों के लिए ये कर रहे हैं, बेटियों के लिए वो कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले अगर इतना ही आप कर रहे हैं तो जरा ये वीडियो देखिए।
निर्भया की मां आज फिर कोर्ट से खाली हाथ लौटी हैं और बाहर आने के बाद उनके आंसू छलक गए हैं।
तो देखा जिस तरीके से यहां पर निर्भया की मां को अभी भी न्याय नहीं मिल रहा, और ये क्या विडंबना है हमारे देश की साहब, जहां पर एक मां के सामने उसकी बेटी के साथ दुष्कर्म होता है और उसकी बेटी उससे पहले चली जाती है दुनिया छोड़ करके, और उस निर्भया के जो दोषी हैं उन्होंने एक दया याचिका दे दी है राष्ट्रपति भवन में। राष्ट्रपति भवन में उस पर सिग्नेचर नहीं हुआ है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि जब तक वहां से कुछ ऐसा होता नहीं तब तक हम उनको मृत्युदंड नहीं दे सकते।
क्या कमाल की बात है। इस, अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं इस तरीके की विचार क्यों ला रहा हूं, क्यों अपने चेहरे पर मुस्कान, इसलिए मैं हंस रहा हूं अपनी सरकार पर, अपने प्रशासन पर, अपने राष्ट्रपति पर, क्योंकि साहब आपके पास इतना वक्त तो होता है कि महाराष्ट्र में सुबह छह बजे और पांच बजे उठकर जाकर एक सिग्नेचर कर दें और सरकार को वहां पर, माफ कीजिएगा, राष्ट्रपति शासन हटा दें। लेकिन आपके पास इतना वक्त नहीं है जहां पर हजारों बेटियों के साथ दुष्कर्म हो रहा है, किसी एक बेटी के साथ न्याय लाकर दिखा दो साहब, अगले दिन से किसी के अंदर इतनी औकात ही नहीं रहेगी कि वो किसी बेटी के ऊपर ऐसे आंख भी उठाकर देखते। Priyankareddy पहली नहीं है, इनसे पहले भी बहुत रेप हुए और हम और आप सोशल मीडिया पर लगे रहते थे और ट्रेंडिंग में चला देते हैं, हफ्ते भर चलता है, महीने भर, और फिर हम भी प्रियंका को भूल जाते हैं और आप भी भूल जाते हैं, ये राष्ट्रवादी मीडिया भी भूल जाता है, वो सरकार भी भूल जाती है, लेकिन उनके परिवार वाले लड़ते हैं, परिवार वाले लड़ते रहे, लड़ते रहे, लड़ते रहे, लेकिन उनको किसी तरीके का न्याय नहीं मिल पाता है। आखिर क्या हो गया है हमें और समाज को, जहां महज स्कूटी पंचर हो जाने पर एक लड़की डरती है? आखिर क्यों? क्या हम आदमी के भेष में भेजे गए भेड़िया हैं? क्या हम दरिंदे हो गए हैं, पागल हो गए हैं? वहशी जिसे घरों से निकालकर इलाज करने की जरूरत है। क्या हम एक दरिंदे के रूप में अपने समाज के सामने, अपनी बहन बेटियों के सामने जा रहे हैं? ये बहुत ही बड़ा सवाल है। अब पूरी खबर पे आते हैं। पूरी खबर ये है कि Priyankareddy नामक एक युवती, जो कि एक डॉक्टर है, पेशे से डॉक्टर है, वो स्कूटी से अपने घर की तरफ बढ़ रही थी। रात का वक्त था, स्कूटी पंचर हो गया। सोचिए उसके अंदर इतना खौफ था कि उसने अपने फ़ौरन अपने सिस्टर को फ़ोन किया, अपनी बहन को फ़ोन किया, कहा दीदी मुझे बहुत डर लग रहा है, स्कूटी पंचर हो गई है और बड़ा रात का मौसम है और आ, डर सा लग रहा है। दीदी ने फ़ौरन बोला कि ठीक है स्कूटी छोड़ दे और कैब लेकर के तू घर आ जा। लेकिन उसने फ़ोन पर ये चीज़ बोला था और ये बात अपने बहन से बोली थी कि दीदी कुछ लोग शायद मेरी तरफ बढ़ रहे हैं, शायद वो मेरी मदद के लिए बढ़ रहे हैं। दीदी भी खुश हो गई थी कि अच्छा चलो ठीक है, कुछ देर में बहन आ जाएगी। उसके कुछ मिनटों बाद ही, 15 से 20 मिनट बाद उस बहन का फ़ोन स्विच ऑफ आने लगा और सुबह जब उसकी लाश मिली तो मानो उसके घर परिवार के साथ साथ पूरे देश में कोहराम मच गया। पूरा देश रो रहा था, पर वो चार दरिंदे, वो तीन दरिंदे हंस रहे होंगे और इस उम्मीद में होंगे कि शायद उनका भी हाल वही होगा जो निर्भया के दोषियों के साथ हो रहा है। वो भी आराम से जेल में पड़े रहेंगे और शायद Priyankareddy को न्याय नहीं मिलेगा। उनके परिवार भी उसी तरीके से, उसी माँ की वजह से, जिस तरीके से निर्भया की माँ आज सुप्रीम कोर्ट में गुहार लगा रही हैं, लेकिन उनके फाइल पर एक सिग्नेचर नहीं किया जा रहा है, ठीक उसी तरीके से अब इस डॉक्टर की भी, इस Priyankareddy की माँ भी शायद जाएं और शायद ऐसा ही होता जाएगा। क्यों नहीं, क्यों नहीं सरकार एक कानून बनाती है, क्यों नहीं क्यों नहीं सरकार सीधा सीधा फौरन एक ऐसा इंप्लीमेंट कर दे, एक ऐसी सेक्शन ला दे, एक नया आईपीसी धारा लागू कर दे कि जो भी रेपिस्ट होता है उसको फौरन फांसी पे चढ़ा दिया जाएगा। अगले दिन से मजाल है कि कोई रेप करके दिखाते साहब। तो कुछ बड़े कदम उठाने पड़ेंगे। आज के लिए बस उतना ही। और भी बड़ी तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए। कैमरा पर्सन मनमोहन सिंह के साथ AsNews.